Hello friends, welcome to my Chand study point. दोस्तों, इस वीडियो में जो है प्रीवियस ईयर का question paper करेंगे। देखिए, goods gaurd का question paper है, तो 60% जो डीपीक्यू कोटा के तहत वैकेंसी निकलती है उसी का question paper है। तो देखिए, यदि 15% है तो भी आपको ये question paper जो पूछे जाएंगे। तो 15% हो या 60% हो, सेम ही रहता है, थोड़ा बहुत डिफरेंट रहता है। तो दोनों पेपर का अध्ययन आप लोग जरूर कीजिए। देखिए, टोटल जो है क्वेश्चन आपको नेगेटिव मार्किंग आधारित रहेगा। 110 नंबर जो है टोटल पूछे जाएंगे, जिसमें 100 क्वेश्चन को आपको उत्तर देना है और 10 क्वेश्चन किसी को भी छोड़ देना है। और 10 क्वेश्चन देखिए राजभाषा से रहता है। तो इस question paper से हमने 80 जो है क्वेश्चन कर चुका हूँ, जिसका डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से भी वीडियो देख सकते हैं। और आज जो बची हुई क्वेश्चन है 20 क्वेश्चन और 10 क्वेश्चन राजभाषा को इस वीडियो में हम लोग देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन है, यानी रेफ्रिजरेटर का आविष्कार जो है किसने किया है। देखिए, जीके, मैथ ये सब भी पूछे जाते हैं, करंट अफेयर का क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, तो आपको सिलेबस भी नोटिफिकेशन के साथ साथ दे दिया जाता है। तो रेफ्रिजरेटर का जो है विलियम कूलन ने आविष्कार किया, तो सी नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है। भारत की सबसे ऊंची चोटी का नाम देखिए, भारत की सबसे ऊंची चोटी जो है कंचनजंगा है। यहाँ पे ऑप्शन में आरावली, एवरेस्ट और बी कंचनजंगा, कंचनजंगा ये राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन से पौधे के लिए संतुलित उर्वरक है, यानी कि यूरिया है या अमोनिया सल्फेट या नाइट्रस ऑक्साइड या खाद यानी कंपोस्ट, इनमें से कौन सा है। तो देखिए, कंपोस्ट जो है उर्वरक जो है संतुलित उर्वरक है पौधे के लिए। 84 नंबर क्वेश्चन है कि रेड क्रॉस दिवस कब मनाया जाता है। तो रेड क्रॉस दिवस देखिए 8 मई को रेड क्रॉस दिवस मनाया जाता है, तो इसका ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वर्तमान में स्पुतनिक के प्रसिद्ध है। तो देखिए 2022 का question paper है और कोविड नाइन्टीन भी चल रही थी इस दौर में, तो स्पुतनिक आप लोग जो है टीका का नाम सुने होंगे, कोविड नाइन्टीन जो टीका था जिसे आपातकालीन मंजूरी भारत सरकार ने दिया था, तो ये कोविड नाइन्टीन टीका इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे का मुख्यालय जो कहाँ है। तो दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे यानी एस का जो है question paper है, तो एस से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है, तो इसका जो है बिलासपुर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि रायपुर मंडल में N S G four station कौन सा है। एन एस जी फोर जो है स्टेशन कौन सा है। तो देखिए, जिस भी डिवीज़न में आपका एग्जाम होगा तो उस डिवीज़न से क्वेश्चन जो है पूछे ही जाएंगे। तो भिलाई पावर हाउस जो है N S G four station है, तो इसका सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न है कि एन एस जी वन श्रेणी के लिए आय का मानदंड क्या है। एन एस जी वन श्रेणी के लिए आय का जो मानदंड है वो 500 करोड़ से अधिक है, तो डी नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। जब आप Complete Course लेंगे Chand Study पे, तो वहाँ आपको हर डिवीजन से जो है प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन भी मिलेगा, वहाँ पे प्रैक्टिस सेट मिलेगा, राजभाषा का मिलेगा, काफ़ी सारे मटेरियल आपको वहाँ पढ़ने के मिलेगा, यानी 100% प्रिपेयर आपका हो जाएगा।
89 नंबर क्वेश्चन कि रायपुर मंडल में नए रेलवे स्टेशन का प्रस्ताव है, यानी नए रेलवे स्टेशन का कौन सा प्रस्ताव है? तो अंतागढ़ जो है रेलवे स्टेशन बनने वाला था, तो उस समय सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। 90 नंबर क्वेश्चन है कि M R L B siding कहाँ स्थित है? तो जिस सेक्शन पे आप गाड़ी चलाइएगा, जिस डिवीज़न में रहेंगे तो उस डिवीज़न से प्रश्न पूछे जाएंगे। तो इसका देखिए एम आर एल बी जो साइडिंग था वो भाटापारा में स्थित था, तो डी नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि रायपुर मंडल की स्थापना जो है कब हुई? तो रायपुर मंडल की स्थापना देखिए यहाँ पे एक चार दो हज़ार चार, एक तीन दो हज़ार तीन, दो हज़ार तीन, यानी कि उपरोक्त में से कोई नहीं दिया गया है, इनमें से इसका राइट आंसर। 92 नंबर क्वेश्चन पूछा गया कि ईस्ट कोस्ट रेलवे का मुख्यालय जो है कहाँ है? ईस्ट कोस्ट का रेलवे का मुख्यालय आपको पता होगा कि भुवनेश्वर है ईस्ट कोस्ट रेलवे का मुख्यालय। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सावधानी सूचक एक समतल स्तर पर गति संकेतक से डैश मीटर की दूरी पर रखा जाता है, यानी caution indicator is placed at the distance of dash metre from the speed indicator on plane level. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर, यानी 770 मीटर की दूरी पर रखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मालगाड़ी के मालगाड़ी के लोकोमोटिव में डैश एम एम जो है फ्लैट टायर की अनुमति होता है। तो फ्लैट टायर की अनुमति देखिए 50 एम एम होती है, तो इसका ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 95 नंबर की अधिकतम अनुमेय गति जो है डैश द्वारा निर्धारित की जाती है। अनुमेय जो है अधिकतम अनुमेय गति जो है किसके द्वारा निर्धारित किया जाता है? तो ए हो जाएगा इसका राइट आंसर, यानी सी आर एस के द्वारा जो है निर्धारित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं 96 नंबर कि गार्ड जो है दिन में और डैश रात में asm को हाथ दिखाया गया यदि ट्रेन फॉलिंग मार्क से मुक्त खड़ी होता है। तो फॉलिंग मार्क देखेंगे कि आपको जो है सीमेंटेड को इस तरह दिखता होगा और उसमें जो है एफ एम लिखा रहता है, जिसे फॉलिंग मार्क बोला जाता है। इसका राइट आंसर 96 का हो जाएगा सफ़ेद रोशनी जो है रात के समय में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कॉशन बोर्ड स्टॉप बोर्ड से कितने मीटर की दूरी पर लगाया जाता है? कॉशन बोर्ड स्टॉप बोर्ड से कितने मीटर की दूरी पर लगाया जाता है? तो 1170 मीटर की दूरी पर लगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि घाट खंड में सावधानी और गति संकेतक के बीच की दूरी डैश है। तो घाट खंड में इसकी दूरी देखिए 1000 मीटर है, तो बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। सॉरी, इसका 900 मीटर हो जाएगा। घाट खंड में सावधानी गति के संकेतक के बीच की दूरी 900 मीटर होती है, तो बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। 99 नंबर क्वेश्चन है कि जब ट्रेन को विभाजित किया जाता है तो गार्ड लोको पायलट को डैश अधिकार जारी किया जाएगा। तो क्या जारी किया जाएगा? तो टी छः सौ नौ जो है अधिकार जारी किया जाता है, तो सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ट्रेन को पूर्ण आगमन रजिस्टर की संख्या डैश है। पूर्ण आगमन रजिस्टर की संख्या क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा टी चौदह सौ दस, यानी बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। अब देखिए 10 क्वेश्चन राजभाषा से दिया गया है, तो राजभाषा की भी कर लेते हैं क्वेश्चन। तो वर्तमान में कितनी भाषाएं को संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल किया गया? तो वर्तमान में कितनी है? तो वर्तमान में 22 भाषाएं हैं, इसको शामिल किया गया है। और मूल संविधान में पूछे तो मूल संविधान में आपको पता होगा कि 14 भाषाएं मूल संविधान में थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रेलवे के राजभाषा अधिकारी के लिए एक महीने में कितने निरीक्षण जो है करना अनिवार्य है? तो एक महीने में देखिए प्रति माह निरीक्षण एक बार करना अनिवार्य है, तो सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संविधान के किस, संविधान के जो है किस भाग में राजभाषा की जानकारी देने वाले अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस से तीन सौ इक्यावन जो है स्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा सत्रहवां, यानी इस भाग सत्रह में राजभाषा का वर्णन है। नेक्स्ट क्वेश्चन के राजभाषा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन था? तो राजभाषा आयोग का प्रथम अध्यक्ष जो था बीजी खेर था, तो इसका बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संसदीय राजभाषा समिति की कौन सी समिति प्रारूप तैयार करती है? तो कौन सी समिति प्रारूप तैयार करती है? तो देखिए राजभाषा पर मसौदा और साक्ष्य उप समिति जो है तैयार करती है, तो सी नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रबोध परीक्षा साठ उनहत्तर अंक यानी उत्तीर्ण करने के लिए पुरस्कार की राशि जो है वो क्या है? तो पुरस्कार की राशि देखिए आठ सौ रुपया है, तो बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 107 नंबर की प्रवीण परीक्षा यानी सत्तर या अधिक अंक लाने वाले उत्तीर्ण के लिए कितनी जो है राशि का पुरस्कार दिया जाता है? तो इसे देखिए अठारह सौ रुपये की राशि का पुरस्कार दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राग परीक्षा यानी पचपन से उनसठ अंक उत्तीर्ण करने के लिए पुरस्कार की राशि क्या है? तो पुरस्कार की राशि यहाँ देखिए पाँच हज़ार, सॉरी इसका जो पुरस्कार की राशि है आठ सौ रुपया, इसका भी पुरस्कार की राशि है प्राग। एक सौ नौ नंबर क्वेश्चन है कि संसदीय राजभाषा समिति में राज्यसभा के कितने सदस्य होते हैं? तो राज्यसभा के कितने सदस्य होते हैं? तो दस राज्यसभा से होता है और बीस जो है लोकसभा से, तो कुल मिला के तीस सदस्य होती है। एक सौ दस नंबर क्वेश्चन है कि हिंदी शिक्षण योजना द्वारा हिंदी में शुरू किए गए नए पाठ्यक्रम का क्या नाम है? हिंदी में शुरू किए गए नए जो है पाठ्यक्रम का नाम पारंगत पाठ्यक्रम है, तो इसे याद रखिएगा, इसका डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। तो इस question paper से मैंने पूरा वीडियो जो है अपलोड कर दिया हूँ, तो आप जो है डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आप जो है पढ़ सकते हैं, या प्रैक्टिस सेट करना चाहते हैं पूरा प्रीवियस ईयर का Complete Course और एग्जाम में आप जो है हंड्रेड परसेंट निकालना चाहते हैं तो Chand Study एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए और वहाँ पे जाके goods gaurd का LDCE goods gaurd जो लिखा हुआ है वहाँ Complete Course परचेज कर लीजिए, जिसका वैलिडिटी जो है आपको देखिए पाँच महीने की मिलेगी और वहाँ पे आप आसानी से पाँच महीने तक दे सकते हैं एक बार कोर्स।